सारे दुखों से छुटकारा पाने के लिए इन बातों को समझना ज़रूरी है। सेवा सबकी कीजिए, मगर आशा किसी से मत रखिए, क्योंकि सेवा का सही मूल्य भगवान ही दे सकता है, इंसान नहीं। मनुष्य अपने व्यवहार से स्वयं ही अपने भेद खोल देता है। भूल होना प्रकृति है, मान लेना संस्कृति है और उसे सुधार लेना प्रगति है। नीयत साफ हो तो एक लोटा जल भी कबूल है, वरना दिखावे का तो छप्पन भोग भी फिजूल है। समय के पास इतना समय नहीं कि आपको दोबारा समय दे सके। इंसान घर, रिश्ते, दोस्त सब बदलता है, पर फिर भी उदास क्यों रहता है? क्योंकि वह खुद को नहीं बदलता। भगवान के फैसले पर कभी शक मत करना। अगर सज़ा मिल रही है तो कोई गलती भी अवश्य हुई होगी। जिन्हें ज्ञान है उन्हें घमंड कैसा, जिन्हें घमंड है उन्हें ज्ञान कैसा। जितना इंतज़ार वह आपसे करवा रहा है ना, समय आने पर वह इतना देगा कि संभाल भी नहीं पाओगे। मित्रता अवश्य है, मित्रता आवश्यक है, संबंध भी आवश्यक है, परंतु जीवन की हर कठिन परिस्थिति यह दर्शाती है कि अकेले रहने की कला आना भी आवश्यक है। कौन क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, क्यों कर रहा है, इन सबसे आप जितना दूर रहेंगे उतना ही खुश रहेंगे। नकारात्मक विचारों का आना तय है, परंतु यह आप पर निर्भर करता है कि आप उन्हें कितना महत्व देते हैं। ईश्वर हमें कभी सज़ा नहीं देते, हमारे कर्म ही हमें सज़ा देते हैं। इसलिए कर्म सोच समझ कर कीजिए। जब चारों ओर अंधेरा हो, जब दुखों ने तुमको घेरा हो, तो तुम कृष्ण की दीप जला लेना, सब हाल कृष्ण को सुना देना। मुश्किल वक्त हमारे लिए आईने की तरह होता है, जो हमारी क्षमताओं के सही आभास हमें कराता है। भगवान से कुछ अगर मांगना ही है तो सद्बुद्धि मांगिए, बाकी सब अपने आप मिल जाएगा। जब आप अपनी चिंता को आस्था में परिवर्तन कर देते हैं, तब ईश्वर भी आपके संघर्ष को आशीर्वाद में बदल देते हैं। कितनी भी परेशानियाँ क्यों न हो, हमेशा मुस्कुराते रहिए। एक दिन ज़िंदगी भी थक जाएगी आपको परेशान करते करते। अच्छाइयाँ हम में नहीं, हमें देखने वालों में होती है। वरना कैसे कोई एक इंसान पूरी दुनिया के लिए दोषों का भंडार और किसी और के लिए अच्छाइयों का खजाना हो सकता है। श्रेष्ठ वही है जिसमें दृढ़ता हो पर जिद नहीं, वाणी हो पर कटु नहीं, दया हो पर कमजोरी नहीं, ज्ञान हो पर अहंकार नहीं।
ज़िंदगी चित्र की तरह है। आशाओं से रेखाओं रेखाएँ खींचे खींचो, सहनशीलता से गलतियाँ मिटा दो, सब्र में बस वर्ष को भिगो लो और प्यार के रंग से रंग दो। सरल स्वभाव वाले व्यक्ति को कमज़ोर समझने की भूल नहीं करनी चाहिए। सरलता उसका संस्कार है, कमज़ोरी नहीं। जब परिस्थिति बदलना हमारे वश में ना हो, उस समय मन की स्थिति को बदल के देखिए। सब कुछ तो नहीं, मगर बहुत कुछ आपके अनुरूप हो जाएगा। कभी अकेला चलना पड़े तो डरना मत, क्योंकि शमशान, शिखर और सिंहासन पर आदमी अकेला ही होता है। कान के कच्चे और शंकाग्रस्त लोग सच्चे सुख में भी दुखी भोगते हैं। एक तथ्य यह भी है कि इतिहास से केवल शिक्षा ली जाती है, परंतु निर्णय वर्तमान की परिस्थितियों को देखते हुए लेने पड़ते हैं। विश्वास का उत्तम उदाहरण अर्थात अर्जुन ने दस लाख की सेना का त्याग करके प्रभु श्री कृष्ण को चुना। हमें अपनी गलतियों की सज़ा तुरंत भले ना मिले, पर समय के साथ कभी न कभी अवश्य मिलती है। भगवान हमें इस संसार में कितना निश्चिंत करके भेजते हैं कि न आते समय कुछ लाना पड़ता है और न जाते समय कुछ ले जाना पड़ता है। बस आपका कर्म और आ, और हरि का लिया हुआ नाम आपके साथ चलता है। गंगा में वही पाप धुलते हैं जो गलती से हो जाए। योजना बनाकर किया गया पाप यमराज के पास ही धुलेंगे। मैं किसी का भाग नहीं बनाता, हर कोई अपना भाग खुद बनाता है। आप आज जो कर रहे हो उसका फल आपको कल प्राप्त होगा, और आज जो आपका भाग्य है वो आपके पहले किए किए गए कर्मों का फल है। मोह इतना न करें कि बुराइयाँ छिप जाए और घृणा इतना न करें कि अच्छाइयाँ देख ही ना पाए।